गाँधी को जो स्थान सामाजिक स्तर पे, राजनीतिक स्तर पे और दार्शनिक आधार पे जो भारत के संदर्भ में वो डिज़र्व करते थे, वो कहीं ना कहीं नहीं मिला है।
नमस्कार, Citylive Dialogues में मैं Ashok Rahi आपका एक बार पुनः स्वागत करता हूं। आज हमारे साथ हैं मशहूर विदुषी डॉक्टर Vidya Jain। डॉक्टर Vidya Jain जिन्होंने बचपन से ही सामाजिक संघर्ष को बहुत करीब से देखा है। डॉक्टर Vidya Jain Rajasthan विश्वविद्यालय में प्रोफेसर रही हैं, महारानी कॉलेज की प्रिंसिपल के रूप में आप रिटायर हुई और उसके बाद अपनी सेवानिवृत्ति के तुरंत बाद सामाजिक जागरूकता के लिए लगातार जुटी रही हैं और निरंतर अपने चिंतनशील व्यक्तित्व के साथ समाज में बदलाव के लिए काम करती रही हैं। आज हम उनसे बात की शुरुआत करेंगे गाँधी से। गाँधी से इसलिए कि अब हम गाँधी की 150वीं जयंती वर्ष मना रहे हैं और सबसे बड़ी बात गाँधी जी के बारे में यह है कि मशहूर वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन ने एक बार कहा था कि क्या हार्ड मास का ऐसा आदमी इस पृथ्वी पर संभव है जैसा गाँधी थे। तो हम विद्या जी से पूछते हैं, विद्या जी, आज के समय में गाँधी की क्या समकालीनता है?
धन्यवाद Ashok Rahi साहब, और मुझे बेहद खुशी है कि हम इतने महत्वपूर्ण विषय पर आज बात करने के लिए यहाँ इकट्ठे हुए हैं। आपने कहा कि महात्मा गाँधी कैसे सांदर्भिक या प्रासंगिक है। आपको ये जानकर सुखद आश्चर्य होगा कि पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया का जो बुद्धिजीवी है वो गाँधी विकल्पों पर बहुत गंभीरता से विमर्श कर रहा है। हमें लगता है गाँधी दूर हैं, शायद जो नज़दीक होता है वो दूर होता है, पर पूरी दुनिया में गाँधी के जो विकास का मॉडल है, जो सस्टेनेबल मॉडल ऑफ डेवलपमेंट है, चाहे उनकी अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी का मॉडल है, उसको एक तीसरे विकल्प के रूप में, विकास के मॉडल के रूप में समझा जा रहा है और एकेडमिक डिस्कोर्स पर उसको अपनाया जा रहा है। खास तौर से जो दो उपलब्ध मॉडल हैं विकास के, पूंजीवादी और मार्क्सवादी, उनके अवसान के बाद, उनके फेलियर के बाद, उनका ये क्लेम कि वो प्रो पीपल हैं, वो प्रो पुअर हैं, वो प्रो लेबरर्स हैं, वो प्रो फार्मर्स हैं, वो प्रो दलित हैं, वो प्रो विमेन हैं या वो प्रो एनवायरनमेंट हैं, वो सब फेल हुए हैं। और ख़ास तौर से वैश्वीकरण के बाद, वैश्वीकरण ने इस बटी हुई दुनिया को और बांटा है, गरीब और अमीर की खाई और बढ़ी है। और ऐसे में गांधी पूरी दुनिया के बुद्धिजीवियों को लगता है, मैं बार बार इसलिए कह रही हूँ कि बौद्धिक स्तर पे बहुत समझ में आते हैं गांधी, पर जब लागू करने की बात होती है तो वो कहीं हाथ से फिसलते चले जाते हैं।
डॉक्टर साहब, जहाँ तक सारी दुनिया की बात है, वहाँ लग रहा है कि गांधी वापस लौट रहे हैं, गांधी की वहाँ प्रासंगिकता बढ़ रही है, लेकिन क्या अपने देश में नहीं लगता कि गांधी को हमने हाशिए पर रख दिया है?
ये बिल्कुल सच कहा आपने, गांधी के साथ किसी ने न्याय नहीं किया। राष्ट्रवादी आंदोलन में जो उनके साथ लगे थे उनके कंटेम्प्रेरीज, उन्होंने न्याय नहीं किया। आज़ाद भारत के राजनीतिक दलों ने न्याय नहीं किया। और गांधी को समझने समझाने वाले जो लोग हैं, मेरे और आप जैसे लोग जो विश्लेषण करते हैं, जो उनको पढ़ते हैं, वो कम से कम न्याय करें, ये मैं आशा रखती हूँ। और गांधी को जो स्थान संविधान में मिलना चाहिए था या पोस्ट इंडिपेंडेंट भारत में मिलना चाहिए था, रा, रा, जो राजनीतिक दल हैं उनके नेतृत्व और उनके क्रियाकलापों और उनकी उनकी नीतियों में मिलना चाहिए था, वो नहीं मिला। अगर मिला होता तो शायद भारत की तस्वीर आज कुछ और होती। और हमें जो क्लेम कर रहे हैं कि इक्कीसवीं शताब्दी के नायक हमें, हीरो हमें, इक्कीसवीं शताब्दी हिंदुस्तान की शताब्दी है, एशिया की शताब्दी है, शायद वो बहुत जल्दी चरितार्थ होता। गांधी को जो स्थान सामाजिक स्तर पे, राजनीतिक स्तर पे और दार्शनिक आधार पे जो भारत के संदर्भ में वो डिज़र्व करते थे, वो कहीं ना कहीं नहीं मिला है।
डॉक्टर साहब, आप कह रहे हैं कि गांधी को वो स्थान नहीं मिला, लेकिन आज अगर हम देख देखते हैं शहरों के चौराहों पर, सचिवालयों में, लोकसभा में, हर जगह गांधी की मूर्ति वहाँ मिल जाती है। और राजनीतिक दल में किसी विशेष राजनीतिक दल का नाम नहीं लूँगा, लेकिन क्या ऐसा नहीं लगता है कि सब राजनीतिक दलों ने गांधी को एक ऐसी फुटबॉल बना लिया है कि जिसके माध्यम से वो अपना लाभ प्राप्त करना चाहते हैं?
नहीं, ये सच है कि मूर्ति में सिमटना बहुत आसान है किसी भी बड़े विचार और कर्म को, पर अब समय आ गया है जब तब समझ में आ रहा है अब सब जो वैश्विक चुनौतियां हमारे सामने आई हैं, खासतौर से एनवायरनमेंट के प्रश्न और हिंसा के प्रश्न, इन दो प्रश्नों ने गांधी को बहुत ही सेंटर स्टेज पे लाके खड़ा किया है और इसलिए लगता है कि इन प्रश्नों के उत्तर कहीं गांधी के पास है। मैं भी राजनीतिक दलों के उस चरित्र और उनके उन नीतियों में नहीं जाना चाहती, पर मुझे लगता है कि गांधी को टुकड़े टुकड़ों में कहीं समझा जा रहा है, समझाया जा रहा है, अपनाया जा रहा है, चाहे स्वदेशी की बात हो, बहुत बड़े स्तर पे ग्लोकलिज्म की बात, जैसे मैंने आपसे कहा कि ऐसा ग्लोबल होने से कोई लाभ नहीं जहां आपकी स्वदेशी जड़ें ही कहीं कट जाए। तो गाँधी हमेशा कहते थे कि नज़रें आपके आसमान में हो पर पाँव ज़मीन पे रहने चाहिए। तो उस स्तर पे आज बहुत पूरी दुनिया में ये समझा जा रहा है कि जो आपका लोकल सेल्फ कंटेंट है, आपका जो रिसोर्स है, आपका जो टैलेंट है, उसको कैसे संजोया जाए। जापान और चीन इसके बहुत बड़े एग्जाम्पल्स हैं जो अपनी स्वदेशी को बचाए रखे, अपनी लोकलिज्म को बचाए रखे ग्लोबलाइज होना चाहते हैं। अब हिंदुस्तान को भी समझना होगा कि कैसे इस ग्लोबल और लोकल के इस तारतम्य को बनाया जाए, कैसे टेक्नोलॉजी और कल्चर के तारतम्य को बनाया जाए, क्योंकि आप वैश्वीकृत होते हो, आप आधुनिकृत होते हो, आप तकनीकी रूप से विकसित होना चाहते हो, पर आपकी सांस्कृतिक जड़ों जड़ें कहीं कमज़ोर हो जाती है, समाज कहीं बिखर जाता है, परिवार का ताना बाना बिखर रहा है। ग्लोबलाइजेशन ने व्यक्ति को इतना रिड्यूस कर दिया है इंडिविजुअल में, ऐसा लगता है there is a solitary individual and big markets, और उसमें व्यक्ति कहीं खो गया। तब गाँधी याद आते हैं जब वो कहते हैं, गाँधी का एक वन लाइनर है जो मुझे बहुत मेरे हृदय के नज़दीक है। गाँधी कहते हैं, मैं हूँ तो तुम हो और तुम हो तो मैं हूँ। हम कितना एक दूसरे पर निर्भर करते हैं, हमारा एक दूसरे के बिना काम नहीं चल सकता। इस पीसफुल कोएग्जिस्टेंस, और ये अंतर्निर्भरता सिर्फ व्यक्तियों के बीच में नहीं, पशु पंछी नदी झील तालाब पहाड़ सब एक दूसरे पे अंतर्निर्भर है। तो व्यक्ति को इस बात को समझना होगा। इसलिए समझ के स्तर पे, दर्शन के स्तर पे, नैतिक उपागमों के स्तर पे गाँधी बहुत बहुत रेलेवेंट है। जितने रेलेवेंट आज हैं कभी नहीं थे।
एक बात और मेरे समझ में आती है कि गाँधी की बात तो हमारे देश में बहुत की जाती है और हर एक नेता करता है, कुर्सी पे बैठे बैठने वाला, विरोधी दल वाला, लेकिन जब गाँधी को चरितार्थ करने की बात आती है, जब बजट में गाँधी को लाने की बात आती है, तो उससे बिल्कुल उल्टा होता है। हम मशीनीकरण के पीछे लगातार भागते हैं और गाँधी ने उन सब चीज़ों का, मशीनीकरण का, उनका विरोध तो नहीं किया था, लेकिन उन्होंने कहा था कि इनको संयत ढंग से बरता जाए। तो ये ये संयम आखिर चला कहाँ गया?
नहीं, ये मैं शुरुआत से बराबर कह रही हूँ कि हमें जिस तरह गाँधी को अपनाना चाहिए तो ठोस स्तर पे। देखो, गाँधी चार पांच स्तर पे समझे जाते हैं। व्यक्ति के स्तर पे गाँधी बहुत कुछ कहते हैं, मैं एक अच्छा व्यक्तित्व के रूप में निर्मित हूँ, एक अच्छा विद्यार्थी बनूँ, एक अच्छा शिक्षक बनूँ, एक अच्छा मानव बनूँ, गाँधी गाँधी बहुत काम आते हैं। मैं सरलता से, सादगी से, ईमानदारी से अपना जीवन यापन करूँ। राष्ट्रीय आंदोलन में गाँधी की भूमिका भूमिका थी, वो समझ में आती है। पर जैसे हम इस राजनीतिक सारी संस्कृति में गाँधी को कहीं अंगीकार करना चाहते हैं तब मुश्किल आती है, क्योंकि राजनीतिक नेतृत्व का अपना संकट है, उन्हें गाँधी डराते हैं, क्योंकि गाँधी उनसे कहीं कहते हैं कि वो ईमानदारी कहाँ है, वो जनता के प्रति तुम्हारा समर्पण कहाँ है, जिसकी बात लगातार गाँधी करते थे। तो वो एक मुश्किल निश्चित रूप से है। पर जो मशीनीकरण की बात आपने की, इसीलिए मैंने आपसे बार बार ग्लोबलाइजेशन की बात की। मशीनीकरण के गाँधी विरोधी नहीं थे, गाँधी छोटी मशीनों के पक्षधर थे।
मशीनीकरण होगा, तकनीकी विकास होगा। आज गांधी होते तो आपको कहीं फेसबुक और ट्विटर पे दिखाई देते। वो बहुत आधुनिक, बहुत रिवोल्यूशनरी व्यक्ति था, पर वो एक बड़े विशाल भारत के लिए कोई कल्पना कर रहा था। उसको पता था कि इतना अधिक ऑटोमेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, मशीनीकरण, 1909 में जब उन्होंने हिंद स्वराज लिखी तो उन्होंने कहा ये अति भौतिकवादी जो संस्कृति हम अपनाएंगे तो ये बहुत ही शैतानी सभ्यता होगी, उसमें इंसान के रिश्ते टूट जाएंगे। वो छोटी मशीनों के पक्षधर थे, वो कुटीर उद्योगों के पक्षधर थे, क्योंकि एक विशाल जनसंख्या वाले देश में वो बात कर रहे थे, एक मध्यम वर्ग को रोजगार देने की बात कर रहे थे। उनको पता था कि अगर व्यक्ति के पास रोजगार नहीं होगा तो उस व्यक्ति के हाथ में कहीं हथियार आ सकता है। तो हर हाथ में कलम, हर हाथ में एक औजार, एक हर हाथ में एक आ, कोई ना कोई काम करने की जो स्किल है वो होनी चाहिए। इसलिए गांधी का सोच बहुत दूरगामी था, दूरदृष्टि था। और आज मुझे लगता है कि इस बात की ज़रूरत है कि हम अपने देश के अनुरूप उस गांधी के जो सिद्धांत हैं, चाहे वो पंचायती राज की उनकी व्यवस्था है, चाहे स्वदेशी और स्वराज का पूरा कॉन्सेप्ट है, या एनवायरनमेंट के दोहन पर कहीं रोक लगाने की बात है। जिस तरह से हम पानी को वेस्ट कर रहे हैं, जिस तरह से हम एनवायरनमेंट के साथ छेड़खानी कर रहे हैं, गांधी कहते थे कि इस तरह अगर जियोगे तो एक धरती कम पड़ेगी, तीन चार धरतियां चाहिए। अगर तुम्हारी हिम्मत है तीन चार धरती और पैदा करने की तो इतना वेस्ट करो, नहीं तो मिनिमाइजेशन ऑफ नीड्स करना पड़ेगा।
गांधी जी ने पूरे समाज के हर तबके के लिए बात की। महिलाओं के लिए उनके क्या विचार थे, महिलाओं को को परिवर्तन के लिए उनकी क्या सोच थी, इस बारे में आप कुछ जरूर बताएं।
बेहद सामयिक प्रश्न है, क्योंकि आज 21वीं शताब्दी के इस तीसरे दशक में महिला के सम्मान और गरिमा पे जिस तरह से ठेस पहुंच रही है और समाज का नज़रिया जिस तरह से स्त्री के प्रति तंग दिल हुआ है और महिला को एक बिल्कुल देह में रिड्यूस करके, जैसे वो मन, मस्तिष्क, मेधा, प्रतिभा कुछ नहीं, सिर्फ एक देह और शरीर है, तब गांधी बहुत बहुत याद आते हैं। गांधी महिला को करुणा, प्रेम, दया, मातृत्व इसकी इसका प्रतीक तो मानते ही हैं, पर दृढ़ता और साहस का भी प्रतीक मानते हैं। गांधी कहते हैं कि तुम काली और दुर्गा की तरह ताकतवर हो, और इसलिए अनेकों ऐसे अवसर आते हैं जब, जैसे मैं आपको बताऊं, आजकल जो एक पूरी एक सुंदरता का एक राजनीति चल रही है और मीडिया और मार्केट की जो एक का ये जो विवाह का गठजोड़ हो गया है और महिला का डिपिक्शन बार बार जिस तरह किया जा रहा है, इस सुंदरता की राजनीति में गांधी कहते हैं कि सुंदरता वो नहीं है जो बाजार सिखा रहा है, सुंदर सुंदर स्त्री वो है जिसके हृदय में ईश्वर का वास है, जिसका पूरा व्यवहार सुचित सुचितापूर्ण और नैतिक है, जो अपने व्यवहार के द्वारा पुरुष को सत्याग्रह के लिए प्रेरित करते हैं। तो गांधी स्त्री को नैतिक शक्ति में पुरुष से कहीं ऊपर रखते हैं और वो कहते हैं कि हमें स्त्री पुरुष के भाव से ऊपर उठकर राइज अबव योर सेक्सुअलिटीज, इस लैंगिकता के प्रश्न से ऊपर उठकर एक फ्रेंड और कॉमरेड के रूप में पूरे राष्ट्र निर्माण के काम में लग जाना चाहिए। स्त्री और पुरुष मिलकर जब काम करेंगे तब राष्ट्र निर्माण होगा। तो सशक्त भारत, सशक्त स्त्री और सशक्त समाज, ये सब एक दूसरे के पर्याय हैं।
डॉक्टर साहब, गांधी के बारे में ये भी कहा जाता है, कहा क्या जाता है, ये सत्य है कि वो थे सरल लेकिन एक बहुत जटिल राजनीतिक थे। एक गहरे गहरी समझ थी उनकी राजनीति के बारे में। तो वो राजनीति के बारे में वो क्या समझ है जो आज पुनः इस देश में आनी चाहिए?
आ, मैं आपको बताऊं अशोक जी कि पूरी दुनिया में गांधी को एक फिलोसोफर की बजाय पॉलिटिकल स्ट्रेटजिस्ट के रूप में, राजनीतिक रणनीतिकार के रूप में ज़्यादा समझा जा रहा है। और पूरी दुनिया में ऐसे अनेकों आंदोलन चल रहे हैं, जन आंदोलन, पीपल्स मूवमेंट, चाहे वो पानी के हैं, जल जंगल जमीन के प्रश्न हैं, रेडिएशन के, एंटी रेडिएशन के प्रश्न हैं, अपार्थाइड रंग भेद की नीति के खिलाफ है, महिलाओं के मुद्दे हैं और एनवायरनमेंट के इश्यूज़ हैं। अभी तो अमेरिका में पूरा एंटी ट्रंप आंदोलन गांधीयन वे पे लड़ा जा रहा है, जिसमें सत्याग्रह की तकनीक पर। तो सत्याग्रह की अभी मेरी एक कैम्ब्रिज से पुस्तक छपी है, एक अमेरिकन प्रोफेसर और मैंने मिलके लिखी है, जिसमें हमने किताब का नाम ही है कि African Asian studies from Satyagraha to Ujamaa. Ujamaa is an African word for Satyagraha. तो अफ्रीका में इतने सारे आंदोलन हैं, तो मैं कहना चाहती हूँ कि पूरी दुनिया में राजनीतिक रणनीतिकार के रूप में सबसे बड़ी देन अगर गांधी की कोई है तो वो सत्याग्रह की देन है कि कैसे सत्याग्रह के द्वारा आप अपने दुश्मन को, जिसको गांधी दुश्मन भी नहीं कहते, वो थोड़ा सा भ्रमित दोस्त है जिसको समझा बुझा कर सही रास्ते पे लाया जा सकता है, तो वो एक बहुत अनुपम देन है। और राजनीति की समझ निश्चित निश्चित रूप से गांधी को जितनी थी, आप देखिए कल्पना कर सकते हैं इतना बड़ा साम्राज्यवाद, ब्रिटिश साम्राज्यवाद, जहाँ कहते हैं कभी सूर्य अस्त नहीं होता था, वहाँ इस छोटे से साढ़े पाँच फीट के एक फ़कीर ने एक धोती और एक लाठी के सहारे अगर उनको कदमों पे और घुटनों पे ला दिया, तो निश्चित रूप से गांधी की ताकत बहुत बड़ी ताकत थी।
डॉक्टर विद्या जैन ने बिल्कुल सहज और सरल शब्दों में गांधी और गांधीवाद और गांधी की जो दर्शन है उसकी व्याख्या की। और अब तो हम यही कहेंगे कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, अब हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। तेरे सीने में सही या मेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग, लेकिन आग जलनी चाहिए। ये आग गांधीवाद की आग है, आग अहिंसा की, अपरिग्रह की और इस दुनिया को, इस धरती को बचाने की आग है। Thank you doctor Vidya Jain, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।